तो दोस्तो फाइनली ओपो के 5 लॉंच होने वाला 17 अक्टूबर को चाइना के अंदर और दोस्तो लॉंच से पहले इस स्मार्टफून का लगबग हरे के स्पेसिफिकेशन कन्फरम हो चुका है जैसे कि दोस्तो यहाँ पर आपको दिखने को मिलने वाला स्नैप ड्रगेंग क 730G का प्रोसेसर 64 मेगा पिक्सल का क्वार्ड रियर कैमरा और 32 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा और उसके साथ ही दोस्तो मैं आपको बता दू कि इस स्मार्टफून का वेस्वेरेंट आपको 20,000 रुपिस के अंडर देखने को मिलने वाला है तो चलिए दोस्तो इस वीडियो स्मार्टफून की बिल्ड और डिजाइन से तो दोस्तो ओपो के 5 में देखने को मिलने वाला रियल मी एकस्टी के जैसा ही बहुत ही बैतरीन ग्लास फिनिसिंग का डिजाइन जो की आने वाला है कौर्णिंग के गुरिला ग्लास 5 के प्रोटेक्शन के साथ और उसके साथ ही बहुत ही बैतरीन चोटे से नौच के साथ और उसके साथ ही दोस्तो इस स्मार्टफून में आपको देखने को मिलने वाला इन डिस्प्ले फिंगर पिंट सिंसर का सपोर्ट जो की बहुत ही अल्टरा सॉनिक और फास्ट काम करता है और उसके साथ ही दोस्तो इस स्मार्टफ Redmi K20 पर्चेस करने की सोच रहे थे तो आप थोड़ा वेट कर ले क्योंकि दोस्तो OPPO K5 का स्टार्टिंग प्राइज आपको 20,000 रुपीस के अराउंड ही देखने को मिलने वाला है तो आप से रिक्वेस्ट करूँगा 30W के फासाजिंग को और उसके साथ ही दोस्तो फाइनली बात कर लेते इस स्मार्टफोन की कैमरे की तो दोस्तो इस स्मार्टफोन के रियर साइड में देखने को मिलने वाला 64 Megapixels का Quad Rear Camera का सपोर्ट जो की प्राइमरी 64 Megapixels Samsung GW1 के सेंसर के साथ आने वाला है और उसके साथ ही आपर आपको 13 Megapixels का एक Ultra Wide Angle Lens 2 Megapixels का एक Micro Lens और 5 Megapixels का एक Depth Sensor देखने को मिलने वाला है इस स्मार्टफोन में तो फाइनली बात करें दोस्तो इस स्मार्टफोन की प्राइजिंग की तो दोस्तो इस स्मार्टफोन का हाइर वेरियंट आपको 24,000 रुपिस के अराउंड देखने को मिलने वाला है जो कि आने वाला 8 GB RAM 256 GB internal storage के साथ और वहीं बात करें दोस्तो इस स्मार्टफोन की operating system की तो दोस्तो इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाला Android Pie का support जो कि आने वाला Color OS 6.1 के साथ और फाइनली बात करें दोस्तो इस स्मार्टफोन की release rate की तो दोस्तो इस स्मार्टफोन को October 17 को चाइना के अंदर launch किया जाने वाला है उसके बाद इस स्मार्टफोन को इंडिया में नौउमबर के महिने तक launch किया जा सकता है तो दोस्तो यही थी स्मार्टफोन के बारे में confirm leaks चोकि मैंने इस वीडियो में आपके साथ share किया है तो उमीद करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तक तक के लिए कीप स्मार्टफोन करिएगा